आज हम बनाएंगे पोहा और Sweet corn के कॉम्बिनेशन से बहुत ही मज़ेदार पोहा रेसिपी। अभी तक का पोहा में मटर या तो मूंगफली यूज करते आए होंगे, लेकिन आप एक बार ये Sweet corn डालकर पोहा बनाइए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। पोहे का पूरा स्वाद ही बढ़ जाएगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप पोहे को बिल्कुल अच्छी तरह से धो लिया है और उसके बाद कढ़ाई में मैंने तेल गर्म होने के बाद इसमें डाला है थोड़ा सा सरसों, थोड़ा सा जीरा और उसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता के बाद इसमें हम डाल देंगे अपने स्वादानुसार हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च डाली है बारीक कटे हुए और यहाँ पे दो बारीक कटे हुए प्याज। अब सभी को हम थोड़ा सा भून लेंगे, प्याज हल्के से ब्राउन हो जाए। उसके बाद ही हम इसमें डाल देंगे Sweet corn. Sweet corn बहुत जल्दी पक जाते हैं, तो यहाँ पे प्याज जो है थोड़े भुने थे तभी मैंने इन्हें डाल दिया है। मैंने एक कप पोहा लिया था और एक कप ही यहाँ पे मैंने Sweet corn लिया है। अब इन्हें हम थोड़ा सा भून लेंगे ताकि ये थोड़े पक जाएं। रुक रुक के एक एक दो दो मिनट पे इन्हें हम भूनते रहेंगे इस तरह से चलाते हुए। ढकने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही पक जाएंगे क्योंकि Sweet corn बहुत जल्दी पक जाते हैं। और यहीं पे अब हम डाल देंगे थोड़े से मसाले, जिसमें मैंने डाला है सिर्फ हल्दी पाउडर और स्वादानुसार नमक। मिला देंगे इसे और थोड़े से ही भुनने के बाद अब बस इसमें हम डाल देंगे ये भीगे हुए पोहे। तो यहाँ पे देख रहे हैं पोहे जो है बिल्कुल अलग-अलग हैं, बिल्कुल चिपके नहीं हैं। तो बस हल्के हाथों से इन्हें हमें आराम से मिक्स कर लेना है। यहीं पे हमें डाल देना है इसमें थोड़े से नींबू के रस, मिला देंगे। और सबसे आखिर में अब हम डाल देंगे धनिया पत्ती। और बस ये हमारा एकदम झटपट सा नाश्ता पोहे का बनके तैयार है खाने के लिए। बहुत ही लाजवाब लगता है। एक बार आप ये Sweet corn डालकर पोहा ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो इसे हमने बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो देख रहे हैं ना कितना खिला खिला बना है ये पोहा। और थोड़ा सा और इसका स्वाद बढ़ाने के लिए और दिखने में भी खूबसूरत लगेगा तो इसमें हम ऊपर से डाल देंगे आलू भुजिया या तो बेसन भुजिया, जो भी आप पसंद करें उसे डालकर इसे सर्व करें। सभी को बहुत पसंद आएगी। तो मेरी रेसिपी ये Sweet corn और पोहे की अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।